हमारे साथ हैं बीजेपी के बड़े नेता और सांसद संजय जायसवाल जी। ये जो छुट्टियाँ रद्द करने का जो मामला सामने आया है, इसको आप किस रूप में देख रहे हैं?
नीतीश कुमार जी, एक पुरानी कहावत है कि नया मुसलमान प्याज ज़्यादा खाता है। तो नीतीश कुमार जी को ये एक साजिश के तहत कि किस तरह से हिंदुओं को परेशान किया जाए, किस तरह बहुसंख्यक समाज को तंग किया जाए, उसका एक यह भी एक मुद्दा है। पिछली बार भी आपने रक्षाबंधन के दिन छुट्टी नहीं घोषित किया था, एक भी बच्चा स्कूल नहीं गया और वो एक तरह से उसको छुट्टी अघोषित रूप से करना पड़ा। आप जानबूझ करके रक्षाबंधन और महाशिवरात्रि को कैंसिल करते हैं और बकरीद वैसा कोई त्यौहार भी नहीं है, ईद उल ज़ुहा में ऐसा कुछ भी नहीं है, तो उसके लिए तीन दिन छुट्टी देना, ईद के लिए तीन दिन छुट्टी देना और दीपावली के दिन एक दिन छुट्टी देना, यह बताता है कि ये छुट्टियों का उपयोग अल्पसंख्यक तुष्टिकरण के हथियार के रूप में माननीय नीतीश और तेजस्वी कर रहे हैं। इन लोगों को लगता है कि बहुसंख्यक समाज को अपमानित करने से ही मेरी वोट की संख्या में वृद्धि होगी।
जो इलाके हैं, सीमांचल के इलाके या जहाँ पर अल्पसंख्यक बहुसंख्यक की भूमिका में है, वहाँ पर शुक्रवार को छुट्टी स्कूलों में करने का ऐलान हुआ है और साथ ही जो उन इलाके में सामान्य स्कूल हैं उन्हें भी शुक्रवार का अगर वो चाहें तो छुट्टी कर सकते हैं। इसे किस रूप में देख रहे हैं?
देश का विभाजन इसी तरह से शुरू हुआ था। 1921 में इसी तरह की ओछी राजनीति के साथ ही इस देश का विभाजन शुरू हुआ था। बच्चों में यह कहना कि तुम आप, मैं दुबई गया हुआ हूँ, दुबई में सैटरडे संडे को छुट्टियाँ होती हैं सारी आ, सारे ऑफिसेस, तो दुबई से ज़्यादा बड़ा इस्लामिक सेंटर बिहार हो गया क्या? अगर वहाँ पर सैटरडे संडे छुट्टी होती है, जहाँ जो 100% घोषित इस्लामिक राष्ट्र है, और बिहार में यह जानबूझ के जहाँ रविवार को केंद्र सरकार और पूरे देश की छुट्टियां हैं, उसको छोड़ करके एक शुक्रवार को छुट्टी देना और आप बहुसंख्यक समाज के बच्चों को मजबूर कर रहे हो कि आप अल्पसंख्यक तुष्टिकरण की भेंट चढ़े वो। और कोई देश में एक कानून से चलता है, एक स्कूल शुक्रवार को बंद होगा, एक स्कूल रविवार को बंद होगा, इससे पूरी शिक्षा व्यवस्था खराब हो जाएगी।
आपने सुना संजय जायसवाल जी को सीधा करारा जवाब एक तरह से कि तुष्टिकरण की राजनीति नहीं बल्कि यह आगे चलकर विभाजनकारी भी साबित हो सकता है।